हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो कक्षा नौ विज्ञान विषय के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर की सीरीज में आज हम चैप्टर नंबर आठ गति मोशन के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे हैं उनको डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर के जितने भी महत्वपूर्ण अवश्य वाले प्रश्न थे उनको हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो उसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और बाकी चैप्टर एक से लेकर सात तक सभी के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे उन सभी की चर्चा हम बहुत अच्छे से कर चुके हैं। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। इस क्लास में हम बात करने जा रहे हैं अध्याय आठ के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो क्लास शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि उन सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखें देखें पहला प्रश्न दिया गया है कि वेग में परिवर्तन की जो दर है वो किस नाम से जानी जाती है? वेग में परिवर्तन की दर। तो वेग परिवर्तन की दर को कहा जाता है त्वरण। क्या कहा जाता है? त्वरण कहा जाता है। तो देखो त्वरण का सूत्र क्या होता है? A equal to del V upon T, और डेल वी का मतलब है v minus U upon T। तो वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है। वेग किसे कहते हैं? विस्थापन परिवर्तन की दर को। किसको? विस्थापन परिवर्तन की दर को कहते हैं वेग। और संवेग किसे कहते हैं? P equal to M V, द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को कहते हैं संवेग। बल किसे कहते हैं? F equal to M A, द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल को कहते हैं बल। तो F equal to M A, P equal to M V, त्वरण A equal to del V upon T, और विस्थापन, विस्थापन क्या होता है? ये D equal to V गुणा T, और वेग क्या होता है? विस्थापन परिवर्तन की दर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो। एक पत्थर को किसी मीनार से क्या करते हैं? गिराते हैं। मीनार से 20 मीटर गिराने पर उसका वेग कितना होगा? कितनी ऊंचाई से गिराना है? 20 मीटर। देखो मैं बता देता हूं आपको चित्र बना के। यह आपकी कोई मीनार है, ठीक है, यहां पर कोई पत्थर है, इसकी ऊंचाई है h बराबर 20 मीटर दे रखा है। यहां पर g का मान, गुरुत्वाकर्षण का मान हम मान लेते हैं 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये मान लेते हैं। यहाँ उच्चतम बिंदु पर जो प्रारंभिक वेग है u का मान वो कितना होगा? जीरो मीटर पर सेकंड, ठीक है। हमें समय नहीं दिया हुआ और हमें क्या ज्ञात करना है? यहाँ पर वेग v का मान ज्ञात करना है, अंतिम वेग। तो हमें किसके बीच में संबंध निकालना है? V, U, G और H के बीच में। तो हमें पता है v square equal to U square plus two G H, ठीक है।
अब यहाँ पर देखो v का मान ज्ञात करना है तो v स्क्वायर, u का मान तो जीरो है तो दो गुणा g का मान ऊपर से नीचे की ओर आ रहा है यानी कि 10 सही है। ऊंचाई कितनी है 20, ये कितना हो गया 400, v स्क्वायर बराबर 400, v बराबर कितना हो जाएगा रूट चार सौ, तो v का मान कितना हो जाएगा 20 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, तो यानी ऑप्शन नंबर द आपका सही है। क्या है, वेग है तो 20 मीटर पर सेकंड। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन, जब कोई गेंद ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की ओर फेंकी जाती है, प्रश्न क्या बोल रहा है, कोई गेंद है यहाँ पर, ठीक है, एक मैं गेंद बना लेता हूं, ये कोई गेंद है और इसको ऊर्ध्वाधर ऊपर की दिशा में फेंका जाता है कुछ इस तरह, ठीक है, ये ऊपर की ओर फेंक रहे हैं, तो गुरुत्वीय त्वरण, तो देखो गुरुत्वीय त्वरण का मान कहाँ होता है, ऊपर से नीचे की ओर होता है, है ना। जब वस्तु को हम नीचे से ऊपर की ओर भेजेंगे तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, गुरुत्वीय त्वरण का मान घटेगा। क्या होगा, घटेगा। ठीक है, तो गेंद के नीचे आते समय तो त्वरण का मान क्या होगा, बढ़ेगा, और नीचे से ऊपर की ओर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होगा, घटेगा। ठीक है, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, दूरी समय ग्राफ आलेख से प्राप्त क्षैतिज सीधी रेखा किस गति से संबंधित है? दूरी समय आलेख से प्राप्त क्षैतिज सीधी रेखा, देखो ग्राफ किसके बीच में है, दूरी और समय के बीच में। यदि दूरी समय के साथ दूरी नहीं बढ़ रही है मतलब वेग कैसा है, वेग आपका शून्य है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है क्या है, शून्य वेग। जो क्या लिखा हुआ है, दूरी और समय, दूरी और समय, इन दोनों के बीच का जो ग्राफ है वो कैसा है, क्षैतिज सीधी रेखा। तो सूत्र क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे में समय। क्या होता है, दूरी बटे में समय, है ना। यानी कि अगर मैं समय को इधर ले लूं तो समय और दूरी एक दूसरे के क्या है, समानुपाती। और यदि इनका जो ग्राफ है वो सीधी रेखा है, मतलब समय के साथ दूरी में परिवर्तन नहीं हो रहा है, और समय के साथ अगर दूरी नहीं बढ़ रही है मतलब वेग कितना है, मतलब वेग जीरो है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच, एक वस्तु पांच मीटर पर सेकंड के वेग से चलना प्रारंभ करती है। वस्तु का त्वरण दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर से दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो तो आठ सेकंड बाद उसका वेग कितना होगा। देखो क्या दिया हुआ है, u का मान दिया हुआ है पांच मीटर पर सेकंड, कितना दिया हुआ है, पांच मीटर पर सेकंड प्रारंभिक वेग। त्वरण a का मान दिया हुआ है दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर और t समय दिया हुआ है आपका आठ सेकंड। हमें क्या निकालना है, हमें आठ सेकंड के बाद अंतिम वेग निकालना है।
तो यहाँ पर देखो क्या है, v है, u है और t है। तो v बराबर u प्लस ए टी, गति का प्रथम समीकरण। V ऐसा का ऐसा, u का मान पांच प्लस a का मान कितना है दो और t का मान कितना है आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह और पांच इक्कीस, इक्कीस मीटर पर सेकंड। ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक रेलगाड़ी का वेग दस सेकंड में, समय कितना दिया हुआ है दस सेकंड, कितने से, u कितना था, u था बीस मीटर पर सेकंड, यानी प्रारंभिक वेग था आपका बीस मीटर पर सेकंड, और अंतिम वेग कितना होता है, v का मान है साठ मीटर पर सेकंड। हमें क्या निकालना है, त्वरण, a का मान निकालना है। तो पहला ही समीकरण v बराबर u प्लस ए टी, तो यहां से हमें किसका मान निकालना है, त्वरण का मान निकाल देना है। तो हम ऐसे कर सकते हैं, a बराबर क्या होगा, v minus u upon t, पक्षांतरण कर लिया तो v का मान कितना है साठ, u का मान कितना है बीस, समय कितना है, समय है दस, तो चालीस बटे में दस यानी कि four second, four metre per second square. क्या निकालना है, त्वरण है, तो इसकी इकाई क्या होगी, metre per second square, four metre per second square. Option number A आपका सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक सेट, एक गेंद दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से, ए का मान कितना दिया हुआ है दो metre per second square, distance कितनी दी हुई है, एस का मान दिया हुआ है दस मीटर, प्रारंभिक वेग यू का मान कितना दिया हुआ है, यू का मान दिया हुआ है तीन मीटर पर सेकंड, और v निकालना है तो दूरी के बीच में संबंध कौन सा होता है, v स्क्वायर बराबर u square plus two A S, ठीक है। तो v स्क्वायर की जगह v स्क्वायर, u का मान कितना है तीन, तीन का स्क्वायर प्लस दो, a का मान दो, दूरी कितनी है दस, कितना हो गया नौ प्लस चालीस, v स्क्वायर का मान कितना हो गया फोर्टी नाइन, v का मान कितना हो जाएगा सात मीटर पर सेकंड। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, एक किलोग्राम का एक पत्थर है और एक दूसरा दो किलोग्राम का दूसरा पत्थर है, दोनों साथ साथ एक ही ऊंचाई से स्वतंत्रता पूर्वक छोड़े जाते हैं। पृथ्वी पर गिरने में लगे पत्थरों के समय का अनुपात क्या होगा? तो देखो, जब वस्तु को ऊपर से नीचे को गिराया जाता है तो वहां पर आपका गुरुत्वीय त्वरण काम करता है, है ना, और गुरुत्वीय जो त्वरण है जी का मान, वो वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, वो केवल पृथ्वी के द्रव्यमान और उन दोनों पिंडों के बीच की दूरी के वर्ग के ऊपर डिपेंड करता है। तो इस स्थिति में दोनों के अंदर लगने वाले समय का अनुपात है वो समान होगा, एक अनुपात एक, वस्तु के बाहर से कोई लेन देना यहाँ पर नहीं होता है। अगला, यदि दो राशियों का परस्पर ग्राफ एक सरल रेखा हो तो दोनों राशियां कैसी होगी? देखो, दो राशियों का ग्राफ अगर सरल है मतलब दोनों राशियां एक दूसरे के साथ बढ़ रही है, जैसे F equal to M A, है ना। तो F द्रव्यमान और बल एक दूसरे के समानुपाती है और बल और त्वरण एक दूसरे के समानुपाती है। तो जब दोनों राशियां एक दूसरे के समानुपाती या अनुक्रमानुपाती होती है, मतलब क्या हुआ कि द्रव्यमान बढ़ेगा तो लगने वाला बल भी बढ़ेगा, द्रव्यमान घटेगा तो लगने वाला बल भी घटेगा। तो ऐसी स्थिति में दोनों राशियां एक दूसरे के अनुक्रमानुपाती होती है। अगला, किसी पिंड का तात्क्षणिक वेग किसके द्वारा मापा जा सकता है? तो किसी पिंड का जो तात्क्षणिक वेग है वो ग्राफ के द्वारा मापा जा सकता है। किसके द्वारा? ग्राफ के द्वारा। वेग बराबर क्या होता है? वेग बराबर होता है दूरी बटे में समय। तो अगर हमें तात्क्षणिक वेग मापना है किसी भी समय, तो हमें दूरी और समय ग्राफ की मदद से किसी पिंड का किसी भी समय वेग को कैलकुलेट कर सकते हैं। अगला, किसी गतिमान वस्तु का त्वरण ज्ञात किया जा सकता है। देखो त्वरण बराबर क्या होता है? वेग परिवर्तन की दर, ठीक है, वेग परिवर्तन बटे में समय, ये होता है। और वेग, वेग का मतलब क्या होता है? वेग का मतलब होता है दूरी बटे में समय, ठीक है, और बटे में समय। तो दूरी और समय के ग्राफ के जरिए, दूरी और समय के बीच ग्राफ के जरिए हम त्वरण को ज्ञात कर सकते हैं। तो दूरी समय ग्राफ के द्वारा, तो दूरी समय ग्राफ के ढाल के द्वारा हम किसी गतिमान वस्तु का त्वरण ज्ञात कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्नों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्या करनी है? हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु की स्थिति को बताने के लिए हमें एक निर्देश बिंदु की आवश्यकता पड़ती है, जिसे हम क्या कहते हैं? जिसे हम मूल बिंदु के नाम से जानते हैं या निर्देशांक बिंदु कहते हैं, जिसके निर्देशांक कितने होते हैं? जीरो जीरो होते हैं। अगला, वस्तु की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को वस्तु का क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। वस्तु की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की जो डायरेक्ट डिस्टेंस होती है उसको कहते हैं विस्थापन। अगला, एक समान चाल के लिए समय के साथ तय की दूरी का ग्राफ कैसा होगा? एक सरल रेखा, क्योंकि चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर होता है दूरी बटे में समय। तो यह बोल रहा है एक समान चाल मतलब समान समय में समान दूरी तय की जा रही है, तो ऐसी स्थिति में जो ग्राफ है वो एक सरल रेखा के रूप में बनेगा। अगला, वेग समय ग्राफ, वेग और समय के बीच के ग्राफ का दिए गए समयांतराल में तय की गई खाली जगह को बताता है। तो देखो वेग बराबर क्या होता है? दूरी बटे में समय। यदि हमारे पास दो चीजें दी हुई है, वेग और समय दिया हुआ है, तो हम दूरी आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो यहां पर क्या आ जाएगा? दूरी। अगला, असमान त्वरित गति की स्थिति में वेग समय ग्राफ किसी भी आकृति का हो सकता है। कौन सी गति में? असमान त्वरित गति में, जब समान समयांतराल में क्या हो, समान समयांतराल में समान दूरी तय नहीं हो रही हो। जैसे आमतौर पर हम जो गति करते हैं, जैसे बाइक चलाते हैं, कोई भी वाहन चलाते हैं, तो वो असमान गति होती है। वहां पर हम समान समय में कभी भी समान दूरी तय नहीं करते हैं। तो ऐसी स्थिति में वेग और समय के बीच का जो ग्राफ है वो किसी भी आकृति का बन सकता है।
अगला, जब वस्तु एक वर्तीय रास्ते पर एक समान चाल से चलती है तो उसकी गति को एक समान वर्तीय गति कहते हैं। जब कोई वस्तु एक वर्ताकार मार्ग पर एक समान चाल से चलती है तो उसकी गति को एक समान वर्तीय गति कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मिलान वाले प्रश्न, हमें मिलान करना है। देखो, पहला है विस्थापन। विस्थापन कैसी राशि होती है? विस्थापन आपकी सदिश राशि है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमें दिशा और परिमाण दोनों को बारे में जानकारी होती है। फिर है चाल। चाल कैसी राशि है? अदिश राशि है। यहाँ पर हमें केवल परिमाण ज्ञात होता है, दिशा ज्ञात नहीं होती। औसत वेग क्या होता है? प्रारंभिक वेग प्लस अंतिम वेग बटे में दो। चाल और वेग का मात्रक दोनों का समान होता है मीटर पर सेकंड। और एक समान त्वरित गति के लिए वेग और समय का ग्राफ एक सीधी रेखा होती है, ठीक है। ये आपस में आपको अच्छे से मिलान कर लेना था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न। पहला प्रश्न है, गाड़ी के द्वारा तय की गई दूरी, गाड़ी के द्वारा तय की गई दूरी किसके द्वारा मापी जाती है? तो ये मापी जाती है ओडोमीटर के द्वारा, ठीक है। दूसरा प्रश्न, विस्थापन और समय आरेख का ढाल किस राशि के मान को प्रकट करता है? तो देखो, वेग बराबर क्या होता है? वेग बराबर होता है विस्थापन बटे में समय। तो विस्थापन और समय अगर दिया हुआ है तो हम वेग को आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अगला प्रश्न संख्या तीन, एक समान चाल के लिए समय के साथ तय की गई दूरी का ग्राफ कैसा होता है? देखो, समान समय अंतराल में अगर समान दूरी तय की गई है तो ऐसी स्थिति में जो समय के साथ दूरी का ग्राफ होगा वो कैसा होगा? एक सरल रेखा के रूप में होगा। कौन सी स्थिति में? एक समान चाल की स्थिति में, जब समान समय के अंदर समान दूरी तय की जाती है। अगला, दूरी और समय के ग्राफ से क्या जाना जा सकता है? तो देखो, चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर होता है दूरी बटे में समय। तो यदि हमारे पास दूरी और समय है तो हम चाल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अगला, एक समान त्वरित गतियों के लिए वेग समय ग्राफ कैसा होता है? देखो, एक समान त्वरित गति है, यानी समान समय अंतराल के अंदर समान दूरी तय हो रही है, तो मतलब वो ग्राफ है वो क्या होगा? एक सीधी रेखा के रूप में होगा। फिर है मंदन किसे कहते हैं? तो जो ऋणात्मक त्वरण होता है उसे कहते हैं मंदन। किसको? ऋणात्मक त्वरण को मंदन कहते हैं। मतलब जैसे वस्तु इस दिशा में बढ़ रही है और जब हम इसको पीछे की ओर धकेलने की कोशिश करते हैं या रोकने की कोशिश करते हैं तो वस्तु का वेग तो इस तरफ बढ़ रहा था, गति तो इस तरफ थी, लेकिन हमने बल पीछे की तरफ लगाया इसको रोकने के लिए, तो इसे कहते हैं ऋणात्मक त्वरण। जैसे गाड़ी के अंदर ब्रेक लगाते हैं तो गाड़ी आगे की ओर बढ़ रही होती है, लेकिन ब्रेक उसे पीछे की ओर रोकने की कोशिश करता है, तो उसे कहते हैं मंदन। ऋणात्मक त्वरण को कहते हैं मंदन। अगला, वेग समय ग्राफ का ढाल किसे प्रदर्शित करता है? देखो, वेग और समय, तो त्वरण बराबर क्या होता है? वेग परिवर्तन की दर, डेल वी अपॉन टी। तो यदि वेग और समय दिया हुआ है तो हम त्वरण को आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अगला है, वेग से मतलब क्या है? तो विस्थापन परिवर्तन की जो दर है उसे हम दोस्तों कहते हैं वेग। किसे? विस्थापन परिवर्तन की दर, v बराबर डी अपॉन टी, है ना। विस्थापन परिवर्तन की दर को हम कहते हैं वेग। त्वरण किसे कहते हैं? वेग परिवर्तन की दर को हम कहते हैं त्वरण। चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे में समय। औसत वेग बराबर क्या होता है? प्रारंभिक वेग प्लस अंतिम वेग बटे में दो। अगला, क्या किसी समय कोई पिंड स्थिर और गतिशील दोनों हो सकता है? हाँ, क्योंकि गति कैसी होती है? सापेक्ष होती है। तो कोई पिंड किसी समय किसी दूसरे के सापेक्ष स्थिर भी हो सकता है और गतिशील हो सकता है। अगला, क्या किसी समान त्वरित वस्तु का तात्क्षणिक वेग शून्य हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। हाँ, समान त्वरित वस्तु का तात्क्षणिक वेग शून्य हो सकता है। ठीक है। अगला, किसी गतिमान वस्तु के वेग समय ग्राफ और समय अक्ष के बीच स्थित क्षेत्रफल किसके बराबर होता है? किसके बीच में? वेग और समय के बीच में ग्राफ है। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में वेग और समय के बीच ग्राफ है तो वस्तु के विस्थापन के द्वारा या तय की गई दूरी, ठीक है, इसके बीच का जो ग्राफ है वो समय अक्ष के बीच क्षेत्रफल के बराबर हो सकता है। ठीक है, देखो वेग और समय दिया हुआ है तो हम किसकी गणना कर सकते हैं? या तो विस्थापन की कर सकते हैं या फिर तय की गई दूरी की कर सकते हैं। तो इस ग्राफ की मदद से हम इस मान को आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अगला है वेग समय आरेख। यदि सरल रेखा हो, कौन सा? वेग और समय आरेख। यदि सरल आरेख हो तो गति कैसी है और रेखा का ढाल क्या निरूपित करेगा? तो गति कैसी होगी? समान त्वरित होगी, है ना। यदि वेग और समय के बीच सरल रेखा है, यानी समान समय के अंतराल के दौरान समान दूरी तय की जा रही है, तो बनने वाला ग्राफ एक सरल रेखा होगी और रेखा का ढाल किसको निरूपित करेगा? त्वरण को निरूपित करेगा। अगला, उस भौतिक राशि का नाम लिखो जिसका परिमाण और दिशा दोनों ही होती है। तो वेग का परिमाण और दिशा दोनों ही होती है। समान गति का दूरी समय आलेख का ढाल क्या प्रदर्शित करता है? समान गति का, समान गति का मतलब है समान समय के अंदर समान दूरी तय की जा रही है, मतलब वो किसको प्रदर्शित करेगा? वो चाल को प्रदर्शित करेगा। अगला, गति किसे कहते हैं? प्रश्न संख्या पंद्रह है, गति किसे कहते हैं? जब कोई वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन करती है तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम गति कहते हैं। प्रश्न संख्या सोलह, गति का सबसे साधारण प्रकार कौन सा है? तो वो है आपका सरल रेखीय गति। कौन सी गति? सरल रेखीय गति। प्रश्न संख्या सत्रह, वस्तु की दूरी को जानने के लिए किस बात की आवश्यकता नहीं होती है? वस्तु की दूरी को जानने के लिए किस बात की आवश्यकता नहीं होती? तो वस्तु की दूरी को जानने के लिए कभी भी दिशा की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये कैसी राशि है? ये एक प्रकार की अदिश राशि है। ठीक है, वस्तु का विस्थापन क्या है? तो वस्तु की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की जो डिस्टेंस होती है, सबसे कम से कम न्यूनतम दूरी होती है, उसी को कहते हैं वस्तु का विस्थापन।
अगला है, एक समान गति किसे कहते हैं? तो जब कोई वस्तु समान समान अंतराल में, जब कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है तो उसकी गति को एक समान गति कहा जाता है। जब कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है तो उसकी गति को एक समान गति के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर 20, असमान गति के दो उदाहरण। असमान गति का मतलब क्या है कि जब समान समय के अंदर समान दूरी तय नहीं की जाती है, जैसे सड़क पर हम मोटर कार चलाते हैं, पार्क में व्यायाम कर रहा है एक व्यक्ति, ये कैसी गति है? ये एक प्रकार की असमान गति है। प्रश्न संख्या 21, यदि त्वरण वेग की दिशा में हो तो उसे किस प्रकार माना जाता है? तो उसे कहते हैं धनात्मक त्वरण। और यदि त्वरण वेग की विपरीत दिशा में हो तो उसे कहते हैं ऋणात्मक त्वरण, जैसे गाड़ी में ब्रेक लगाते समय होता है। यदि त्वरण वेग की विपरीत दिशा में हो तो उसे किस प्रकार लिया जाता है? उसे ऋणात्मक लिया जाता है। अगला है, ग्राफ से क्या आशय है? तो एक भौतिक राशि से दूसरी भौतिक राशि के सापेक्ष परिवर्तन को दो विभिन्न अक्षों पर चित्रित करना, एक भौतिक राशि के सापेक्ष दूसरी भौतिक राशि में हो रहे परिवर्तन को दो विभिन्न अक्षों पर क्या करना, ड्रॉ करना, चित्रित करना क्या कहलाता है? ग्राफीय निरूपण या ग्राफ कहलाता है। वेग समय ग्राफ में क्या दिखाया जाता है? तो वेग और समय के ग्राफ के बीच में एक सरल रेखा में चल रही वस्तु के वेग में समय के साथ होने वाले परिवर्तन को दिखाया जाता है। वस्तु के वेग में समय के साथ होने वाले परिवर्तन को वेग समय ग्राफ के द्वारा बताया जाता है। अगला, कोई वस्तु सूर्य के इर्द गिर्द अचर साल से, अचर का मतलब है कि उसकी कोई स्पीड फिक्स नहीं है, से वर्ताकार परिपथ में घूम रही है, उसकी गति त्वरित है या नहीं? तो वस्तु की गति की दिशा अगर निरंतर बदल रही है तो मतलब है वेग भी बदल रहा है, और यदि वेग में परिवर्तन हो रहा है मतलब त्वरण भी उत्पन्न होगा, और यदि त्वरण उत्पन्न है मतलब गति कैसी है, गति आपकी त्वरित है। क्वेश्चन नंबर 26, एक वस्तु आर त्रिज्या के वर्ताकार मार्ग पर गमन कर रही है, एक चक्कर पूरा करने में उसका विस्थापन क्या होगा? तो विस्थापन क्या होगा? शून्य, क्योंकि उस वस्तु का अंतिम बिंदु और प्रारंभिक बिंदु एक ही है, लेकिन वहां पर दूरी होगी, लेकिन विस्थापन क्या होगा? शून्य होगा। अगला क्वेश्चन नंबर 27, किसी एथलीट को षटकोणीय पथ के अनुदिश दौड़ते हुए एक चक्कर पूरा करने में कितनी बार अपनी दिशा बदलनी पड़ेगी? देखो षटकोणीय है तो छह बार दिशा बदलनी पड़ेगी। अगला, एक समान वर्तीय गति से आप क्या समझते हैं? तो जब कोई वस्तु किसी वर्तीय मार्ग पर एक समान चाल से चलती है तब उसकी गति को एक समान वर्तीय गति कहा जाता है। जब कोई वस्तु किसी वर्ताकार मार्ग पर एक समान चाल से चलती है तब उसकी गति को एक समान वर्तीय गति कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 29, क्या विस्थापन समय आरेख में वक्र समय अक्ष के लंबवत हो सकता है? तो विस्थापन और समय आरेख के अंदर कभी भी वक्र समय अक्ष के लंबवत नहीं हो सकता है, क्योंकि वक्र का ढाल अनंत कभी भी नहीं हो सकता है और विस्थापन और समय एक दूसरे के समानुपाती है। यदि समय बढ़ेगा तो विस्थापन भी बढ़ेगा।
अगला क्वेश्चन नंबर तीस, किसी वस्तु में वस्तु के विस्थापन का मान वस्तु द्वारा तय की गई दूरी के बराबर होता है तो किसी स्थिति में, तो बोला है किस स्थिति में विस्थापन का मान वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी के बराबर होता है? तो कौन सी गति में? एक विमीय गति में जब वस्तु की दिशा नहीं बदले तो ऐसी स्थिति में विस्थापन और दूरी का मान समान होता है। जैसे ये वाली स्थिति है सीधी रेखा में, तो ए और बी के बीच की जितनी दूरी होगी उतना का उतना क्या होगा? विस्थापन होगा, क्योंकि यहाँ पर दिशा में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। अगला, वेग समय वक्र का क्षेत्रफल क्या बताता है? वेग और समय दिया हुआ है तो या तो हम विस्थापन निकाल सकते हैं या क्या निकाल सकते हैं? त्वरण निकाल सकते हैं। अगला, वर्षा के दिनों में वर्षा की बूंदें एक समान वेग से गिरती है अथवा एक समान त्वरण से, तो वो एक समान त्वरण से गिरती है। वेग तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि बारिश धीरे भी हो सकती है, तेज भी हो सकती है, तो वो एक समान त्वरण से गिरते हैं, एक समान गति से नहीं गिरते हैं। अगला, संलग्न चित्र के द्वारा वस्तु के वेग और त्वरण के बारे में क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है? तो दोनों ही स्थितियों में वस्तु एक समान वेग से क्या है? गतिमान है, क्योंकि विस्थापन और समय का ग्राफ एक सरल रेखा है, मतलब समय के साथ विस्थापन परिवर्तित हो रहा है, और वेग और समय का जो ग्राफ है वो एक सरल रेखा है, मतलब वस्तु एक समान वेग से गतिशील है, समान समय अंदर समान दूरी तय हो रही है, और इसका त्वरण क्या है? त्वरण शून्य है, क्योंकि त्वरण तभी उत्पन्न होता है जब वेग में परिवर्तन होता है। यदि समय के साथ वेग नियत है तो त्वरण उत्पन्न नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, दो स्कूटरों का समय वेग ग्राफ ए और बी प्रदर्शित है, इनके त्वरण से क्या संबंध है? देखो, त्वरण स्थिति ए के अंदर जो त्वरण ए का मान है वो त्वरण बी से क्या होगा? कम होगा। क्यों? क्योंकि बी की स्थिति में वेग परिवर्तन ज्यादा हो रहा है, और जब वेग परिवर्तन ज्यादा हो रहा है तो त्वरण का मान भी ज्यादा होगा। लेकिन बी स्थिति के अंदर दोनों स्थितियों के अंदर त्वरण समान होगा, क्योंकि दोनों आपस में कैसे हैं? समानांतर है, इन दोनों का आपस में ढाल समान है, यानी वेग परिवर्तन समान है तो त्वरण का मान भी समान होगा। अगला, क्या तात्क्षणिक वेग का मान सदैव तात्क्षणिक चाल के बराबर होता है? तात्क्षणिक वेग का मान तात्क्षणिक चाल के बराबर होता है, सही बात है, दूरी बटा समय, ठीक है, तो हाँ। अगला, एक विमीय गति का कोई उदाहरण दो जिसमें त्वरण वेग की विपरीत दिशा में हो। त्वरण वेग की विपरीत दिशा में, तो जब हम किसी वस्तु को नीचे से ऊपर की ओर फेंकते हैं तो उस समय त्वरण वेग की विपरीत दिशा में होता है, क्योंकि जब हम वस्तु को नीचे से ऊपर की ओर फेंकते हैं तो त्वरण का मान कैसा होता है? गुरुत्वीय त्वरण का मान ऊपर से नीचे की ओर हो रहा है। वस्तु को हम नीचे से ऊपर की ओर फेंक रहे हैं तो यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण माइनस जी होगा, क्योंकि ये विपरीत दिशा में लग रहा है। क्या किसी समान त्वरित वस्तु का तात्क्षणिक वेग शून्य हो सकता है? बिल्कुल तो शून्य हो सकता है। किसी बस का चाल मापक औसत चाल का मापन करता है या तात्क्षणिक चाल का? तो किसी बस का जो चाल मापक होता है वो तात्क्षणिक चाल को मापता है, न कि औसत चाल को। आगे बढ़ते हैं, लघु उत्तरात्मक प्रश्न। पहला प्रश्न है, आपका कि गुरुत्वीय त्वरण क्या है। तो पृथ्वी की तरफ गिरते हुए वस्तु पर पृथ्वी के आकर्षण बल के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है, जब कोई वस्तु ऊपर से नीचे की ओर पृथ्वी की सतह की ओर गिरती है तो पृथ्वी के आकर्षण बल के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है उसे कहते हैं गुरुत्वीय त्वरण। इसका मात्रक होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मान होता है इसका 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है चाल से क्या मतलब है और औसत चाल को कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो चाल का मतलब क्या है, किसी वस्तु के द्वारा किसी भी दिशा में इकाई समय में तय की गई दूरी को हम क्या कहते हैं, चाल। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। इसका मात्रक क्या होता है, चाल का मात्रक होता है मीटर पर सेकंड। लेकिन ज्यादातर वस्तुओं की जो गति है वो कैसी होती है, असमान। इस वजह से वस्तुओं की गति की दर को उनकी क्या कहा जाता है, औसत चाल कहा जाता है। वस्तु की औसत चाल को उसके द्वारा तय की गई कुल दूरी में कुल समयावधि का भाग देकर प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, औसत चाल बराबर तय की गई कुल दूरी बटे में कुल समयावधि, इससे प्राप्त होगी आपकी औसत चाल। ठीक है, अगला है गति के समीकरण। तो गति के कितने समीकरण है, तीन। पहला समीकरण है v बराबर u प्लस ए टी। दूसरा समीकरण है s बराबर ut plus half A T square. और तीसरा समीकरण है v स्क्वायर बराबर u square plus two A S. ये तीनों गति के समीकरण हैं। अगला क्वेश्चन नंबर फोर, गति क्या है और दैनिक जीवन में गति के उदाहरण। तो जब कोई वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन करती है तो उसे गति कहते हैं। गति के उदाहरण जैसे पंखे की घूमती हुई पंखुड़ियां, वायु में उड़ते हुए वायुयान, सड़क पर दौड़ती हुई मोटर कारें, ये सब गति के ही उदाहरण हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक ऐसी वस्तु का उदाहरण दीजिए जो किसी व्यक्ति को गतिशील दिखे और अन्य को स्थिर। एक ऐसी वस्तु का उदाहरण देना है जो किसी एक व्यक्ति को तो गति करती हुई दिखे और दूसरे को स्थिर। तो किसी गतिशील बस या रेलगाड़ी में बैठे यात्रियों को लगता है कि बाहरी भवन, पेड़ पौधे, मनुष्य पीछे की ओर गतिशील है। वहीं बाहर चलते लोगों को बस या रेलगाड़ी में बैठे यात्री उनके साथ ही आगे की दिशा में गति करते हुए दिखाई देते हैं। ठीक उसी समय गतिशील बस या रेलगाड़ी में बैठे सभी यात्री स्वयं को कैसा मानते हैं, गतिहीन मानते हैं। अगला, उपयुक्त उदाहरण से गति के बारे में आप क्या कह सकते हैं? तो गति के बारे में कह सकते हैं कि ये कैसी होती है, सापेक्ष होती है। कैसी होती है, सापेक्ष। अगला, विराम और गति को उदाहरण देकर स्पष्ट करें। तो देखो विराम अवस्था का मतलब क्या है कि जब कोई वस्तु अपने परिवेश के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं करती है, जब किसी वस्तु की स्थिति में समय के साथ परिवर्तन नहीं होता है तो वो वस्तु विराम स्थिति में होती है।
जैसे मेज पर रखी हुई पुस्तक, फर्श पर रखी हुई कुर्सी या मेज। इस तरह बात करें गति तो यदि कोई वस्तु की स्थिति में समय के साथ क्या होता है, परिवर्तन होता है तो वह वस्तु गतिशील कहलाती है। जैसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, सड़क पर चलती हुई मोटर कारें, उनमें क्या होता है, उनमें उनकी स्थिति में समय के सापेक्ष परिवर्तन होता है तो उसे कहते हैं गतिशील। अगला, गतियाँ कितने प्रकार की होती है, लिखकर उन्हें परिभाषित करना है। तो साधारणतः गतियाँ तीन प्रकार की होती है, एक रेखीय स्थानांतरी गति, दूसरा वर्तीय या गुणात्मक गति, और तीसरा वक्रीय या दोलनी गति। रेखीय गति का मतलब क्या है, जब कोई वस्तु एक सीधी रेखा में गतिमान होती है तब उसकी गति सरल रेखीय गति या स्थानांतरीय गति कहलाती है, जैसे सीधी सड़क पर गतिमान कार। फिर वर्तीय गति किसे कहते हैं, जब कोई वस्तु किसी वर्ताकार मार्ग पर गति करती है तो उस वस्तु की गति को वर्तीय गति कहा जाता है, जैसे गोलक के परिवर्त परिवर्त गति। फिर वक्रीय गति, जब कोई वस्तु वक्राकार मार्ग के साथ साथ गतिमान हो, किसी वक्रीय मार्ग के साथ साथ गतिमान हो तो उसकी गति कहलाती है वक्रीय गति, जैसे लोलक की गति। ये चैप्टर की व्याख्या के दौरान मैंने बहुत अच्छे से चित्र के अनुसार समझा रखा है। आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार चैप्टर की व्याख्या वाली क्लास जरूर देखें। अगला, दूरी और विस्थापन में अंतर। सीधी सी बात है, पहला अंतर है दूरी एक अदिश राशि है और विस्थापन एक सदिश राशि है। दूरी क्या होती है? दूरी होती है किसी वस्तु के द्वारा दिशा के सापेक्ष तय किए गए पथ की वास्तविक लंबाई, है ना। चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय, यानी चाल और समय के गुणनफल को कहते हैं दूरी। विस्थापन क्या होता है? किसी गतिमान पिंड की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के मध्य की सबसे जो कम दूरी होती है वो कहलाती है आपकी विस्थापन। ठीक, आगे क्वेश्चन नंबर दस, एक वस्तु आर त्रिज्या के गोले में गतिमान है, आधे चक्कर में इसके विस्थापन का विस्तार और तय की गई दूरी कितनी होगी और क्या विस्थापन हमेशा धनात्मक होता है? तो देखो, वक्राकार मार्ग में गतिशील है तो पूरे चक्कर के अंदर तय की गई दूरी वृत्त की परिधि के बराबर होगी और वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर. आधे चक्र में क्या होगा, टू पाई आर के अंदर दो का भाग दे देंगे तो क्या हो जाएगी, पाई आर. लेकिन पूरे चक्र के अंदर विस्थापन क्या होगा, शून्य, क्योंकि प्रारंभिक और अंतिम स्थिति समान होगी। आधे चक्कर में विस्थापन कितना होगा, आधे चक्कर के अंदर जो विस्थापन है वो होगा टू are के बराबर। इसके बराबर टू are के बराबर कैसे हो जाएगा, आधे चक्र में तय की गई जो दूरी है तो वो किसके बराबर होगा, पाई आर के बराबर। ठीक है, और विस्थापन हमेशा धनात्मक नहीं होता, ये धनात्मक और ऋणात्मक दोनों ही प्रकार का हो सकता है। ठीक है, अगला, निम्न की परिभाषा, विस्थापन और वेग। विस्थापन कई बार देख लिया, वस्तु की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की दूरी को वस्तु का विस्थापन कहते हैं और ये सदिश राशि है। वेग बराबर क्या होता है, वेग बराबर होता है दूरी बटा समय, या कह सकते हैं विस्थापन बटा समय, इसे कहते हैं वेग।
त्वरण किसे कहते हैं? वेग परिवर्तन की दर को कहते हैं त्वरण। तो यदि प्रति इकाई समय में किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की जो दर है उसे कहते हैं त्वरण। किसी वस्तु का प्रारंभिक वेग vu, समय t और अंतिम वेग v है तो वस्तु का त्वरण होगा वेग में परिवर्तन बटे में समय, यानी कि डेल v अपॉन टी, तो v माइनस you upon T, ये होगा आपका त्वरण। अगला, वर्तीय गति किसे कहते हैं? वस्तुओं की एक समान वर्तीय गति के तीन उदाहरण। तो जब कोई वस्तु किसी वर्ताकार मार्ग पर गति करती है तो उसकी गति कहलाती है वर्तीय गति। उदाहरण, चंद्रमा और पृथ्वी की गति, पृथ्वी के चारों ओर घूर्णन करता हुआ कोई उपग्रह, और वर्तीय पथ पर नियत चाल से चलता हुआ एक साइकिल सवार, ये सब वर्तीय गति के ही उदाहरण हैं। अगला, आरंभिक बिंदु से 100 सेंटीमीटर दूर स्थित एक वस्तु का विराम में दूरी समय आरेख बनाइए। देखो आरंभिक बिंदु कौन सा है? ओ। यहां से दूरी कितनी है? 100 मीटर, ये दूरी है 100 मीटर, ठीक है। दूरी समय ग्राफ, तो दूरी समय बढ़ रहा है मतलब दूरी क्या होगी? क्या बोल रहा है? विराम में दूरी समय आरेख बनाना है। तो देखो वाई अक्ष पर हमने दूरी ली है और एक्स अक्ष पर समय है। अपने आरंभिक बिंदु से 100 सेंटीमीटर दूर विराम की स्थिति में है, और अगर विराम की स्थिति में है, देखो विराम है, ठीक है, विराम की स्थिति का मतलब है कि समय के साथ दूरी में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो इसका ग्राफ क्या होगा? एक सरल रेखा होगा, क्योंकि कौन सी स्थिति है? विराम की स्थिति है, समय के साथ दूरी में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। अगला, अदिश और सदिश राशि में उदाहरण अंतर। तो यदि किसी भौतिक इकाई का केवल परिमाण हो और दिशा न हो तो वो भौतिक इकाई क्या कहलाती है? अदिश राशि। जैसे चाल और दूरी, इसमें केवल दिशा होती है, परिमाण नहीं होता। वही सदिश राशि जिसमें परिमाण और दिशा दोनों चीजें होती है उसे कहते हैं सदिश राशि। उदाहरण के लिए वेग और विस्थापन। अगला, औसत वेग को परिभाषित कीजिए। औसत वेग का मतलब क्या है? जब एक वस्तु सीधी रेखा में बदलती हुई चाल के साथ गति कर रही है तो उसकी गति की दर के परिमाण को औसत वेग के द्वारा व्यक्त किया जाता है। औसत वेग का मतलब है प्रारंभिक वेग प्लस अंतिम वेग बटे में दो, ठीक है, इसे कहते हैं औसत वेग। तो इस प्रकार दोस्तों हमने आपके अध्याय आठ गति के जितने भी महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न बन रहे थे उन सभी की चर्चा बहुत अच्छे से कर ली है। उम्मीद करता हूं सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट साबित होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर ठोक दें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।